दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे कि sagwan Lakdi की विंडो पर Lacquer polish kaise की जाती है। स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। इस तरीके से polish आप लकड़ी की बनी हुई किसी भी चीज़ के ऊपर कर सकते हैं, चाहे आपका लकड़ी का दरवाज़ा हो, विंडो हो, चौखाट हो या कोई दूसरी चीज़ हो, प्रोसेस सारा सेम ही होगा। ये Lacquer polish है, इसलिए इसको हम हाथ से ही करेंगे, इसमें स्प्रे गन का प्रयोग नहीं होता है। और इस polish को करने में हमने जो मटेरियल यूज किया है उसकी लिस्ट आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि यह प्रोसेस कैसे किया जाता है। सबसे पहले देखिए जाली लगी हुई है, जाली के ऊपर मोल्डिंग है, मोल्डिंग में कीलें लगी हुई हैं हल्की हल्की सी, तो वो कीलें हमें अंदर करनी है, थोड़ी थोड़ी अंदर कर देनी है ताकि polish होने के बाद में वह दिखे ना। इसको आप कील और हथौड़ी की सहायता से अंदर कर सकते हैं। अगर आप ग्राइंडर लगाना चाहते हैं तो ग्राइंडर लगा सकते हैं इसके ऊपर। हम हाथ से ही इसकी कटाई करेंगे। सबसे पहले इसकी हम रिपेयर कर लेंगे वुड फिलर से, टीक कलर के वुड फिलर से इसकी हम रिपेयर कर लेंगे। जो भी जोड़ वगैरह हो या फिर लकड़ी क्रैक हो या फिर कील के निशान हो, वहाँ पर हम वुड फिलर से इसकी पहले ही रिपेयर कर लेंगे ताकि बाद में हमें दिक्कत ना हो। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो, अगर आप यूट्यूब पे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको इसी तरह की पेंट और polish की वीडियो हमेशा मिलती रहती हैं। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ये हम इस पर अस्सी नंबर का पट्टे वाला रेगमाल लगा रहे हैं। रिपेयर सूखने के बाद में अस्सी नंबर का पट्टे वाला रेगमाल लगा देंगे, जिससे कि इसमें जो स्क्रैच वगैरह होंगे वो भी साफ़ हो जाएंगे और लकड़ी भी पूरी बराबर हो जाएगी, ऊंची नीची नहीं रहेगी कहीं पर। इसको फिर साफ़ कर लेंगे कपड़े से अच्छी तरह से। और हमें जाली को भी कवर करना पड़ेगा। जाली पे हम टेप लगा देंगे, सेलो टेप लगा देंगे या फिर एब्रो टेप लगा देंगे, क्योंकि हम हाथ से ही कर रहे हैं polish तो इसमें ज़्यादा नहीं लगेगा। अगर आप स्प्रे गन से करते हैं तो पूरी जाली को कवर कर लें किसी अखबार वगैरह से, इस तरीके से टेप लगा के उसके ऊपर अखबार लगा देंगे, जिससे कि पूरी जाली पैक हो जाएगी, फिर वह ख़राब नहीं होगी polish लगने से। क्योंकि हम हाथ से ही polish कर रहे हैं, Lacquer polish हाथ से ही होती है, तो हम इस पर टेप लगा के ही छोड़ देंगे। टेप लगाने के बाद में इस पर हमें Lackdana polish मारनी है। Lackdana polish kaise बनती है, अगर आपको वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, आपको वहां पर लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का। ये देखिए हमने Lackdana polish को फिल्टर करके ले लिया है। यूज करने से पहले Lackdana polish को धूप में रखना पड़ता है एक दो घंटे, जब यह गर्म हो जाती है तभी इसका प्रयोग करते हैं। फिर इस तरीके से इसके ऊपर दो तीन हाथ अप्लाई कर देंगे। polish मारने के बाद में आप चाहें तो इसके ऊपर पाउडर भी कर सकते हैं, लेकिन हम पाउडर नहीं करेंगे। पाउडर करने से इसके रेसे दब जाते हैं, इसलिए हम पाउडर का प्रयोग नहीं करेंगे। और पाउडर एक प्रकार की मिट्टी ही होती है, तो उससे रेसे भी दबते हैं और polish भी कमज़ोर हो जाती है, इसलिए हम इसको नेचुरल सीधा ही रखेंगे जैसा है। इस पर खाली हम ब्राउन कलर करेंगे। अगर आपको कलर नहीं करना है तो दो चार हाथ polish के मारने के बाद में आप डायरेक्ट इसके ऊपर सीले चढ़ा सकते हैं। कलर करने के लिए हम वालनट वुड स्टेन का प्रयोग कर रहे हैं, क्योंकि हमें ब्राउन करना है, हल्की सी टोन इसकी ब्राउन करनी है। Lackdana polish में वालनट वुड स्टेन को मिक्स कर लेंगे। हल्का सा ही हमें मिक्स करना है, ज़्यादा नहीं मिक्स करना है। और फिर हल्के हल्के हाथ से इसके ऊपर कलर चढ़ाना है। इसके कम से कम हमें दस पंद्रह कोट मारने पड़ेंगे जब तक कि हमारा कलर पूरा सेट नहीं हो जाता है।
पहले हम चार पांच हाथ मार के इसको छोड़ देंगे, फिर इसके ऊपर सीलर भरेंगे, उसके बाद में हम कलर सेट करेंगे ताकि कलर अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो चलिए मैं एक बार कलर कर लेता हूँ, उसके बाद में दिखाता हूँ आपको। तो अभी हमने चार पांच हाथ कलर के मार लिए हैं। अभी हमें इसके ऊपर सीलर करना है। ये देखिए एनसी सैंडिंग सीलर है और ये है एनसी लाइकर। इन दोनों को आप चाहें तो आपस में आधा आधा मिक्स भी कर सकते हैं या फिर आप खाली सीलर भी अप्लाई कर सकते हैं। मिक्स करने से ये होगा कि इसमें शाइनिंग भी आ जाएगी और इसकी भराई भी हो जाएगी। पतला करने के लिए दोनों में ही एनसी थिनर यूज होता है। कम से कम एक लीटर में आधा लीटर तक पड़ता है थिनर, या फिर आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से, जितना भी आपको पतला करना हो उस हिसाब से थिनर मिक्स कर सकते हैं। और फिर मलमल का हमें साफ कपड़ा लेना है, कलर वाला कपड़ा बिल्कुल भी इसमें यूज नहीं करना है। और पहला हाथ इसके ऊपर बिल्कुल हल्का सा मारना है ताकि कलर ना निकले। ये देखिए इस तरीके से दबाना बिल्कुल भी नहीं है आपको। एक दो हाथ हल्के हल्के मार देंगे, उसके बाद में यह पक्का हो जाएगा। फिर आप जैसी मर्जी इसके ऊपर सीलर अप्लाई कर सकते हैं। अभी इसका कलर हमें और भी डार्क करना है, हमने आपको दिखाने के लिए इतना डार्क कर दिया है, बाकी अभी हम इसको और भी डार्क करेंगे। सीलर के पाँच सात हाथ मारने के बाद में इसके ऊपर हम कलर चढ़ाएंगे। सीलर आप एक बार में ही भर सकते हैं क्योंकि ये तुरंत ही सूख जाता है। एक तरफ से आप लगाएंगे और ये दूसरी तरफ सूख जाएगा, इसलिए आप तुरंत इसके ऊपर डबल कोट अप्लाई कर सकते हैं सैंडिंग सीलर का। तो अभी सीलर मार लिया है हमने। अब इसके ऊपर हम कलर चढ़ाएंगे, वही जो हमने पहले कलर चढ़ाया था वही कलर थोड़ा सा और चढ़ा देंगे इसके ऊपर, जिससे कि यह थोड़ा सा और भी डार्क हो जाएगा। बाकी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से रख सकते हैं, जितना भी आपको डार्क लाइट करना हो उस हिसाब से इसके ऊपर आप गद्दियाँ मारिए, ये उतना ही डार्क होगा जितना आप चाहेंगे। तो हमने अभी इसका कलर कर लिया है। अब हमें इसके ऊपर टॉप कोट अप्लाई करना है। टॉप कोट में हम खाली लाइकर का प्रयोग करेंगे, उसमें सीलर नहीं मिक्स करेंगे। देखिए एनसी लाइकर है, इसी का प्रयोग करेंगे हम। बनाने का तरीका वही सेम ही होता है, बस इसमें थिनर ही मिक्स करना होता है, इसमें हार्डनर वगैरह नहीं पड़ता है। जिसमें भी एनसी लिखा होगा उसमें हार्डनर नहीं पड़ेगा, बस थिनर मिक्स करना है और लगा देना है। लाइकर आपको थोड़ा सा ज़्यादा ही पतला कर लेना है, बिल्कुल पानी की तरह कर लेना है। और एक हाथ बिल्कुल हल्का सा मारना है इसके ऊपर ताकि कलर पक्का हो जाए इस तरीके से। उसके बाद में आप जैसे भी चाहे इसके ऊपर सी लाइकर अप्लाई कर सकते हैं। बस एक दो हाथ आपको ध्यान रखना है। दो चार हाथ मारने के बाद में इसका भी हमें ग्रुप भी भरना पड़ेगा कि ग्रुप भी हमें काला करना है, ब्राउन करना है। लाइकर को भी हम तुरंत ही इसके ऊपर डबल कोट अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि लाइकर भी तुरंत ही सूख जाता है। और जितना आप इसको सूखा सूखा मारेंगे, जितना निचोड़ के मारेंगे, उतनी ही बढ़िया इसमें फिनिशिंग आएगी। बेशक आपके कोट ज़्यादा लगे थोड़े से।
अभी हमें इसके ग्रुप भरने हैं। ग्रुप भरने से पहले हम इसकी रेगमाल से कटाई कर लेंगे, साफ़ कर लेंगे ग्रुप को, ताकि जहाँ पर पुट्टी वर लगी हो पूरी साफ़ हो जाए। और उसके बाद में इसमें आप चाहें तो पेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्लैक या ब्राउन इनेमल पेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप polish में सेना पाउडर मिक्स करके कलम से इसको भर सकते हैं। जैसे भी आपको करना हो कर सकते हैं। अगर आपको पेंट यूज करना है तो इसको आपको तुरंत ही साफ़ करना पड़ेगा, क्योंकि पेंट ऑयल बेस होता है, तो अगर ऑयल इस पर लगा रहेगा तो फिर दिक्कत होगी, इसलिए इसको तुरंत ही आपको साफ़ कर देना है। देखिए हम ब्लैक पेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं और इसको तुरंत ही साफ़ कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से ब्लैक हो जाएगा हमारा। बाकी आप ब्राउन पेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रोसेस सारा सेम ही होगा। बस आपको साफ़ तुरंत कर देना है, ग्रुप भर के जो एक्स्ट्रा लग गया हो उसको तुरंत ही साफ़ कर देना है। ये बारह नंबर की हमने कलम ली है, बाकी आप कलम छोटी भी ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से तुरंत साफ़ कर देंगे तो ये साफ़ हो जाएगा बढ़िया से। अभी हमें इसके ऊपर लाइकर के चार पांच हाथ और मारने हैं इसकी शाइनिंग के लिए। जब जैसे जैसे आप लाइकर मारेंगे वैसे वैसे इसमें शाइनिंग आती रहेगी, वैसे वैसे इसमें फिनिशिंग भी आती जाएगी। देख सकते हैं आप शाइनिंग आनी शुरू हो गई है, लाइकर से शाइनिंग आती है। ये देखिए इस तरह की शाइनिंग हो गई है। अभी आप इसके ऊपर और भी ज़्यादा फिनिशिंग चाहते हैं तो और भी कोट मारते रहिए। अभी देखिए इस पे टॉप कोट में हमने लाइकर का इस्तेमाल किया है, ये, ये वाला लाइकर हमने यूज किया है, एनसी लाइकर। बाकी आप चाहें तो टचवुड ग्लोसी भी अप्लाई कर सकते हैं। फाइनल कोट में टचवुड ग्लोसी का आपको सिंगल कोट ही मारना पड़ेगा, उसमें आपको फिनिशिंग स्मूथ नहीं मिलती है, लेकिन ग्लॉस फिनिश मिल जाती है उसमें, हाई ग्लॉस फिनिश वह भी हो जाता है। एक या दो कोट इसके अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको दो कोट लगाने हैं टचवुड ग्लोसी के तो जब ये सूख जाएगा उसके बाद में आप इसके ऊपर डबल कोट अप्लाई कर सकते हैं। अभी हमें जाली इसकी पेंट करनी है। जाली पेंट करने के लिए हम इसमें एप्कोलाइट का इनेमल पेंट यूज करेंगे, एशियन पेंट्स कंपनी का। ये कलर है हमारा ऑक्स ब्लू, बाकी आप कलर कोई भी ले सकते हैं। ये पचास ग्राम की पैकिंग शुरू होता है और एक लीटर चार लीटर सभी पैकिंग में मिल जाता है। यह ऑक्स ब्लू है। जाली को पेंट करने के लिए आप एक इंची ब्रश, दो इंची ब्रश या कोई भी ब्रश यूज कर सकते हैं अपनी सुविधा के हिसाब से। हम बारह नंबर कलम का ही इस्तेमाल कर रहे हैं और इस जाली को आपको दोनों तरफ से करना पड़ेगा, जो मेन साइड है उस तरफ से भी करना है और बैक साइड से भी पेंट करना है। इसके आप अगर दो कोट मारना चाहते हैं तो दो कोट, वैसे तो एक कोट में ही ये सेट हो जाता है, लेकिन अगर आपको डबल कोट मारना है तो डबल कोट भी इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। सूखने के बाद में दस बारह घंटे लगेंगे इसको सुखाने में। सूखने के बाद आप डबल कोट अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे साइड साइड में पेंट आपका लग जाता है तो तारपीन के तेल से कपड़ा गीला कर लें और उससे इसको तुरंत साफ़ कर दें, जिससे कि आसानी से साफ़ हो जाएगा। तो देखिए अभी हमारा पूरा फिनिश हो चुका है। हमने Lacquer polish कर दी है इसके ऊपर। जाली आपको दोनों तरफ से पेंट करनी पड़ेगी। अभी आपको मैं लास्ट में फिनिशिंग दिखाता हूँ इसकी।
ये देखिए, ये इसकी फिनिशिंग है, इस तरह की फिनिशिंग है। अभी हमने इसके ऊपर पाँच दस कोट ही मारे थे। अगर आपको और भी ज़्यादा फिनिशिंग चाहिए तो इसकी सैंडिंग करके 600 नंबर रेगमाल से आप इसके ऊपर और भी कोट अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी, जिससे कि इसकी फिनिशिंग और भी बढ़िया हो जाएगी और भी स्मूथ हो जाएगी।
और ये सारा मटेरियल हमने इस polish को करने में यूज किया है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसमें दिए हुए सामान को नोट कर सकते हैं। इसी तरह की और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इसी तरह की पेंट और polish की वीडियो हमेशा मिलती रहती हैं। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.